नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम Good Morning India में। Good Morning India की पहली खबर है, बीजेपी का आज स्थापना दिवस है। जी हां, बीजेपी आज देश भर में अपना स्थापना दिवस मना रही है। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा दिल्ली में पार्टी दफ्तर में कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। स्थापना दिवस के मौके पर गृह मंत्री अमित शाह और जेपी नड्डा ने ट्वीट करके कार्यकर्ताओं को बधाई भी दी है। अमित शाह ने ट्वीट किया, सभी कार्यकर्ताओं को बीजेपी के स्थापना दिवस की शुभकामनाएं। अपने खून पसीने से सींचकर बीजेपी को विशाल वट वृक्ष बनाने वाले सभी महापुरुषों को नमन करता हूं। राष्ट्रवादी विचारधारा, अंत्योदय के सिद्धांत और मोदी जी के नेतृत्व में देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए बीजेपी निरंतर प्रयासरत है। वहीं जेपी नड्डा ने ट्वीट किया है, बीजेपी के स्थापना दिवस के अवसर में मैं संगठन के उन सभी महापुरुषों को नमन करता हूं जिन्होंने अपना सर्वस्व अर्पण कर दिया और पार्टी को इस वैभव तक पहुंचाया। बीजेपी एक ऐसा संगठन है जिसके सदस्यों के लिए पार्टी ही परिवार है। नड्डा ने आगे कहा, करोड़ों कार्यकर्ताओं की तपस्या और निरंतर मेहनत के कारण ही संगठन के विकास और राजनीतिक वैभव की यात्रा संभव हुई है। अंत्योदय को अपना मूल मंत्र मानकर राष्ट्र सेवा में समर्पित पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता हमारे संगठन की नींव है। एक अन्य ट्वीट में नड्डा ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संकल्पित नए भारत के स्वप्न को साकार करने के लिए हमें सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मूल मंत्र को जीते हुए सेवा ही संगठन के माध्यम से इसे सिद्ध करना है। सभी कार्यकर्ताओं को बीजेपी के स्थापना दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और अगली खबर है चुनाव की। जी हां, तमिलनाडु, केरल और पुडुचेरी में आज सभी सीटों पर एक ही चरण में वोटिंग हो रही है। तमिलनाडु की 234, केरल की 140 और पुडुचेरी की 30 विधानसभा सीटों के लिए आज वोट डाले जा रहे हैं। तमिलनाडु में 234 सीटों के लिए कुल 4218 उम्मीदवार, केरल की 140 सीटों के लिए नौ सौ सत्तावन उम्मीदवारों का फैसला आज जनता कर रही है। तमिलनाडु चुनाव में कुल 4218 उम्मीदवार मैदान में हैं, जिसमें सबसे ज्यादा उम्मीदवार करूर विधानसभा सीट से हैं। इस सीट पर कुल चौरासी उम्मीदवार मैदान में हैं। वहीं वालापराई सीट से सबसे कम उम्मीदवार हैं, यहां केवल छह उम्मीदवार मैदान में हैं। वहीं अगर हाई प्रोफाइल सीट की बात करें तो यहां मुख्यमंत्री एडप्पाडी के पलनीसामी एडप्पाडी चुनाव लड़ रही है। इस सीट पर कुल 28 उम्मीदवार मैदान में हैं। वहीं डीएमके के प्रमुख एमके स्टालिन चेन्नई की कोलथुर सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। यहां कुल 36 उम्मीदवार मैदान में हैं। वहीं चेन्नई की कुल 16 सीटों पर तीन सौ तिरानवे प्रत्याशी मैदान में हैं। आरके नगर और सेदापेट में 31 और 30 प्रत्याशी उतरे हैं। केरल की सभी 140 सीटों पर कुल नौ सौ सत्तावन उम्मीदवारों का फैसला आज जनता कर रही है, जिसमें 123 महिलाएं और एक ट्रांसजेंडर शामिल है। केरल में त्रिकोणीय मुकाबला है, जिसमें एलडीएफ, यूडीएफ और बीजेपी मुख्य टक्कर में है। पुडुचेरी की 30 सीटों पर 324 उम्मीदवारों के भविष्य का फैसला आज ईवीएम में कैद हो रहा है, जिसमें 35 महिला प्रत्याशी हैं। एलजी वर्सेस चीफ मिनिस्टर की लड़ाई को लेकर चर्चा में रहा पुडुचेरी ने चुनाव इस बार बड़े दिलचस्प देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ कांग्रेस नीत नारायण स्वामी की सरकार गिर गई थी। अब चुनाव में कांग्रेस 14 सीट, डीएमके 13, गठबंधन और बीजेपी 9 सीट एआईडीएमके चार, एनआर कांग्रेस सोलह गठबंधन आमने सामने है। इसके अलावा पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के लिए तीसरे चरण के लिए भी आज मतदान जारी है। तीसरे चरण में तीन जिलों के इकतीस सीटों पर सुबह सात बजे से शाम साढ़े छह बजे के बीच मतदान जारी है। और अगली खबर का रुख करेंगे। अगली खबर है माफिया डॉन मुख्तार अंसारी। जी हां, पंजाब की रोपड़ जेल में बंद माफिया डॉन मुख्तार अंसारी को मंगलवार को यूपी लाया जाएगा। इसके लिए उत्तर प्रदेश पुलिस की 150 सदस्यीय टीम सोमवार को पंजाब के लिए रवाना हो गई थी। पंजाब के होम डिपार्टमेंट ने यूपी प्रशासन से मुख्तार अंसारी की कस्टडी लेने को कहा था। एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा है कि 150 सदस्यीय टीम बनाई गई है, जिसमें प्रांतीय सशस्त्र पुलिस को भी शामिल किया गया है, जो सर्टिफिकेट हथियार के साथ तैनात रहेगी। और पंजाब के गृह विभाग ने उत्तर प्रदेश सरकार से मुख्तार अंसारी की हिरासत 8 अप्रैल तक जेल से ले लेने को कहा है। मुख्तार अंसारी जनवरी 2019 से कथित उगाही के मामले में पंजाब की जेल में बंद है। वो उत्तर प्रदेश में दर्जनों मामलों में वांटेड है। पंजाब के गृह विभाग ने यूपी के अतिरिक्त मुख्य सचिव को लिखे पत्र में मुख्तार अंसारी के स्थानांतरण के लिए उपयुक्त इंतजाम करने को कहा था। पत्र में कहा गया है कि जिला जेल में कैदी को 8 अप्रैल को या इससे पहले उत्तर प्रदेश सरकार को सौंपा जाएगा। बाहुबली मुख्तार अंसारी को पंजाब की रोपड़ जेल से लाने से लिए टीम रवाना हुई है। सोमवार सुबह सुबह बांदा पुलिस लाइन में फोर्स को एकत्रित किया गया है। पुलिस के जवानों के साथ एक बटालियन पीएसी भी रोपड़ जेल भेजी गई है। पूरे मिशन को लेकर उच्च अधिकारियों द्वारा गोपनीयता बरती जा रही है। सूत्रों के मुताबिक सुबह पंजाब के लिए टीम रवाना हो चुकी है। Good Morning India की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए Newsworldindia के साथ।